राधे राधे एवरीवन, आप देख रहे हैं Serialsiyapaa, जहां पे देते हैं हम आपको आप ही के फेवरेट शो से जुड़ी हुई इंटरेस्टिंग अपडेट। radha krishna के आज रात के episode की शुरुआत में दिखाया जाएगा कि radha krishna को यहाँ पर वचन देती हैं कि वो सदैव उनके साथ रहेंगी, तो कृष्ण भी राधा को वचन देते हैं। यहाँ पर जरा अपनी पत्नी से पूछ ही रहा होता है कि वो श्री कृष्ण के लिए क्या भेंट करे, तभी उसकी पत्नी उसे आखेट करके श्री कृष्ण को उपहार में देने की बात करती है। यहाँ पर जरा कहता है कि श्री कृष्ण इतने सर्वश्रेष्ठ हैं, इतने दयालु हैं, उनके सामने एक मृत जानवर को ले जाना उचित नहीं होगा। लेकिन बावजूद इसके वो एक हिरन का आखेट करता है और हिरन जैसे ही उसके निशाने पर होता है श्री कृष्ण को पता चल जाता है और वो अपनी माया दिखाते हैं, यानी कि वो जरा आखेट उस हिरन का नहीं कर पाता और आगे आगे हिरन भागता है, पीछे पीछे जरा, लेकिन अंततः वो उसको पकड़ नहीं पाता। तभी वो निराश होकर एक नदी किनारे बैठ जाता है और वहां पर एक मछली उसके निशाने पर आती है। ये देखकर बलराम दाऊ कृष्ण से कहते हैं कि ये क्या, एक जानवर की जान बचाकर के तुमने दूसरे जानवर की मृत्यु होने दी। तभी श्री कृष्ण उदास मन से कहते हैं क्योंकि वो मेरा ही अंश है। और जरा यहाँ पर इस मछली का आखेट करता है और बहुत खुश होकर के वो इस मछली को अपने घर ले जाता है, ये सोचकर कि अब वो श्री कृष्ण को उपहार में यही मछली देगा। यहाँ राधा और कृष्ण एक एक करके सबसे विदा लेते हैं और काफी ज्यादा इमोशनल होते हैं। यहाँ पर जैसे ही जरा उस मछली को देखता है, वो देखता है कि उसके मुंह में एक मूसल का टुकड़ा फंसा होता है, वही मूसल जिसको शाम को श्राप के रूप में मिला था और उसको नष्ट करने के लिए बलराम दाऊ ने उसके टुकड़े नदी में फेंक दिए थे। उसी मूसल का एक टुकड़ा उस मछली के अंदर मिलता है, जिसे देखकर जरा को लगता है कि मछली तो दूषित है, वो कृष्ण को भला कैसे दे, इसीलिए वो मूसल के टुकड़े को निकाल लेता है, मछली फेंक देता है और सोचता है कि इस टुकड़े से मैं श्री कृष्ण के लिए एक बाण बनाऊंगा और वो उपहार में दूंगा। और ये सुनकर के कृष्ण बहुत ज्यादा चिंतित हो जाते हैं। सभी लोग यहाँ विदा ले रहे होते हैं और तभी वहां पर आ जाता है आखेटक हमारा जरा, और राधा उसे देखकर नॉर्मल बिहेव करती हैं क्योंकि उन्हें अभी तक ज्ञात नहीं होता कि यही कृष्ण का अंत होने वाला है। जरा यहाँ पर भेंट करता है श्री कृष्ण से और तभी राधा को एहसास होता है कि यही वो शख्स है जिसके हाथों कृष्ण का अंत होगा। और वो जैसे ही बाण दिखाता है राधा को कृष्ण के मृत्यु का जो संदेश है वो मिल जाता है, जिसके बाद वो काफी ज्यादा विचलित हो जाती है। यही हो जाएगा आज रात के episode का एंड, जिसके बाद कल क्या होगा आपको बताएंगे नेक्स्ट रिपोर्ट में। ऐसे ही मजेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।